नेताओं में आरोप और तंज का खेल तो चलता रहता है। सत्ता और विपक्ष के नेता एक दूसरे पर तंज करते हैं, आरोप लगाते हैं, लेकिन खबर, मुद्दा और सुर्खियां तब बन जाती है जब पार्टी का नेता अपने ही मुख्यमंत्री पर भी जुबानी हमला बोलने से ना चूके। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. मैं बात कर रही हूँ rajasthan congress के युद्ध प्रदेश अध्यक्ष और विधायक Abhimanyu Poonia. Abhimanyu Poonia ने पूर्व मुख्यमंत्री ashokgehlot पर जमकर निशाना साधा। पूनिया पेपर लीक मामले में GEHLOT को आड़े हाथ लेते हुए बोले कि GEHLOT ने जो किया था जनता ने उसका जवाब दे दिया। पेपर लीक मामले में GEHLOT ने सख्त कार्रवाई नहीं की, इस वजह से मारवाड़ में congress ने ज्यादा सीटें हारी हैं। वहीं अगर पार्टी का नेता अपनी ही पार्टी के बड़े नेताओं पर जुबानी हमला बोलेगा तो पार्टी में खलबली तो मच ही जाएगी। और पूनिया के इस बयान से congress में खलबली मच गई है। दरअसल एक मीडिया इंटरव्यू में नीट पेपर लीक मामले में बातचीत करते हुए Abhimanyu Poonia ने bjp के साथ अपने ही पूर्व मुख्यमंत्री ashokgehlot को भी जमकर घेरा। उन्होंने कहा कि पेपर लीक मामले से लाखों अभ्यर्थियों को नुकसान हुआ है। उन्होंने GEHLOT सरकार में हुए पेपर लीक मामले में कहा, हाँ बिल्कुल, congress राज में जो पेपर लीक हुआ है उस पर congress ने कमेटी तो बनाई, लेकिन GEHLOT ने पेपर लीक मामले में कोई सख्त कार्रवाई नहीं की। इस कारण जनता ने उन्हें विधानसभा चुनाव में जवाब दे दिया। पूनिया आगे बोले, पेपर लीक मामले के कारण congress को काफी नुकसान हुआ, इसकी वजह से विधानसभा चुनाव में मारवाड़ में congress की सीटें कम आई। इसी तरह लोकसभा में भी मारवाड़ में congress काफी कमजोर रही। लोगों में पेपर लीक मामले को लेकर काफी नाराजगी थी, इस कारण congress को नुकसान उठाना पड़ा। पूनिया ने स्वीकार किया कि पेपर लीक को लेकर congress ने भले ही कमेटी बनाई, लेकिन अब bjp के सरकार आने के बाद पूरे प्रकरण में बड़े-बड़े मगरमच्छ पकड़े जाने चाहिए, फिर चाहे वो bjp का विधायक और नेता हो या congress का। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।